हलो दोस्तों अभी साइद आप लोग कल कोई सेर्स जो है सेल कर दिये हैं तो उसका जो है पैसा आपको आपके अकाउंट में नहीं दिखा रहा होगा और आपको यहां पर कुछ इस तरह लिखा देखने को मिल रहा होगा क्योंकि यहां पर यह लिखा है कि 6 अपरेल को जो कल सेल किये हैं उनका पैसा अपने अकाउंट में नहीं आया है यानि कि एंजल वन अकाउंट में नहीं आया इसका वज़ा यह बता रहा है कि सेटलमेंट के लिए टी प्लस टू डेज लगते हैं कि trading day plus two trading days तो इसका मतलब यह है कि अभी देखिए आज 7 अप अप्रेल है तो आज जो है गुड फ्राइडे होने के वज़े से जो है आज holiday है जिसके वज़े से आज settlement नहीं हो सकता और कल Saturday है और person Sunday है तो 3 दिन जो है settlement नहीं होगा इसके वज़े से जो है जो भी कल sell किया है बाई किया है उसका settlement हो जाएगा वो कब होगा वो Monday को यहां पर 10 अपरेल को इसका होने वाला है तो इसमें आपको कोई गबराने की बात नहीं है कुछ गड़बड़ी नहीं हुआ है सिर्फ यहां पर settlement नहीं हो रहा है अभी फिलाल इसका यही यहां पर notification दे रहा है तो अगर आप कोई sell किये हैं पैसा नहीं आया है या फिर कुछ भी यह ऐसा इस तरह का कोई भी आपको दिक्कत आ रही है तो आप बिलकुल गबराये मत यह हो जाएगा आपका कोई tension नहीं होने का है तो यहां पर बस वही लिखा है credit for share sold on 6th April will be available for withdrawal on 10th April on account of trading holiday यानि कि जो कल आपने 6th April को sell किया है उसके पैसों को जो है आप 10th April को ही आप इसको withdraw कर सकते हैं क्योंकि यह trading holiday है जिसके वज़े से आप आज पैसा withdraw नहीं कर सकते हैं या पिर कल नहीं कर सकते हैं परसों भी नहीं कर सकते हैं Saturday Sunday को तो holiday ही रहता है उसमें trading settlement नहीं होता है तो आपको अगर आपको पैसा angel one से withdraw करना है तो वो सिर्फ आप Monday को ही कर सकते हैं जो की 10th April है So I hope आप समझ गए होंगे वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही वीडियोस आपको जो भी problem आता है तो हमको इस वीडियो के लिंक में जो है टेलिग्राम चैनल वाँ पर आप message कर सकते हैं कोई भी doubt होता है तो और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल एकन दबा लीजे जिससे आपको कोई भी दिक्कत वाली ऐसे वीडियोस हम बनाते रहेंगे सायद आपको वो problems पता ही नहीं है जो हम आपको बताते हैं तो उससे जो आपको future में कोई problem आने वाली है तो आप उसको बड़े आसानी से उसका phase कर सकते हैं